IPL 2022 MEGA AUCTION का कारवां फाइनली पहुंच चुका है अपनी मंजिल पर और आज हमें देखने को मिलेगा साल 2022 का सबसे बड़ा मेगा इवेंट, जहां पर 590 नहीं भैया अब 600 खिलाड़ी जाएंगे अंडर द हैमर। जी हां, हाल फिलहाल में देर सवेरे देर रात कुछ बड़ी अपडेट्स निकलकर सामने आई हैं, तो वो अपडेट्स तो मैं आप लोग को बताऊंगा, लेकिन ये वीडियो सबसे खासम खास इसलिए है ना क्योंकि इस वीडियो में हम करने वाले हैं top 10 predictions of IPL 2022 mega auction. Mega auction के चंद घंटों पहले डॉक्टर Cric Point की तरफ से आप सभी लोगों के लिए कुछ बड़ी प्रेडिक्शंस की। आखिर इस MEGA AUCTION में आ, भैया देखिए ऊंट किस करवट बैठने वाला है। वैसे तो मतलब ये it's just about a guessing game and बहुत डिफिकल्ट होता है MEGA AUCTION के डायनामिक्स को कैलकुलेट करना, लेकिन फिर भी मजा आएगा। हम आप पूरी तरीके से एक्साइटेड हैं और भैया एकदम सुबह सुबह हम तैयार हैं नहा धो के पूरी तरीके से। आज सारा ध्यान केंद्रित होगा सिर्फ और सिर्फ MEGA AUCTION पर। एंड आपको पता है MEGA AUCTION के दौरान भी और MEGA AUCTION के बाद भी लगातार हमारा एनालिसिस चलता रहेगा, कवरेज चलती रहेगी हमारे सोशल मीडिया पर भी और साथ ही साथ यूट्यूब पर भी। फटाफट से आप सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन रखिए ताकि आपको लगातार और बारंबार मैं आप लोगों को अपडेट्स, एनालिसिस सब कुछ शेयर करता रहूं, क्योंकि आपको पता है MEGA AUCTION के बाद भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट एनालिसिस हम लोग यहां पर करने वाले हैं। भैया सबसे पहले मैं आप लोगों को कुछ अहम जानकारियां MEGA AUCTION के ही रिगार्डिंग शेयर कर देता हूं, जो हाल फिलहाल में बीसीसीआई दफ्तर से बड़ी अपडेट्स आई हैं और वो जान लेना भी जरूरी है। और उसके बाद भैया फटाक से मतलब ये बताने के बाद ना फटाफट से समेट कर हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे हमारी अपनी प्रिडिक्शंस को लेकर, जिसके लिए हम आप दोनों लोग बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं। तो सबसे पहले जो अपडेट है, जैसा मैंने बताया कि भैया 590 के बजाय ना 600 खिलाड़ी आपको ऑक्शन की सूची में देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि बीसीसीआई ने हाल फिलहाल में इन्फॉर्म किया कि हमने 10 एक्स्ट्रा खिलाड़ी ऐड किया है स्पेशल प्रोविजन लाके, यानी कि थोड़ा सा संशोधन करके, और इसी वजह से इन टोटल अब 600 खिलाड़ी आपको IPL 2022 MEGA AUCTION की सूची में देखने को मिलेंगे। ये फ्रेंचाइजेस को भी बता दिया है बीसीसीआई ने। इसके अलावा दोस्तों इंपॉर्टेंट ये भी बन चुका है कि दीपक हुड्डा, क्योंकि अब हाल फिलहाल में वो कैप्ड इंडियन प्लेयर बन चुके हैं भैया, वो कैप्ड ऑलराउंडर हैं। इसके पहले जब सूची तैयार हुई थी तब वो अनकैप्ड थे, लेकिन क्योंकि अब इसकी वजह से आ, ये किया गया है कि उनकी जो पोजीशन है उसमें थोड़ा सा शफल आया है, कैप्ड की वजह से वो थोड़ा सा अप अबव द ऑर्डर आए हैं और आपको अब वो MEGA AUCTION में पहले आते हुए नजर आएंगे। सेट 3 में इंडियन ऑलराउंडर्स की लिस्ट में उनका नाम है और उनका जो बेस प्राइस है उसको भी बढ़ाकर 40 लाख से 75 लाख कर दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों IPL 2022 के वेन्यूज को लेकर एक छोटी सी अपडेट है कि बीसीसीआई ने हाल फिलहाल में मीटिंग में आईपीएल फ्रेंचाइजेस से यह भी बोला है कि बहुत इंपॉर्टेंट हमारे लिए बन जाता है कि अगर हालात अच्छे हैं तो भैया भारत में तो कराना है, मुंबई में तो कराना है, वो सब तो फिक्स है, हम ये भी कोशिश करेंगे कि हम और वेन्यूज को यूज करें, क्या हम स्प्रेड हो सकते हैं, जैसे इसके पहले 5 वेन्यूज पर 2021 में कराया था शुरुआत में बीसीसीआई ने, उस तरीके से चर्चाएं चल रही हैं और 20 फरवरी को इस पर जो है फाइनल बैठक होगी। अब हम बात करते हैं फाइनली भैया हमारी टॉप 10 MEGA AUCTION predictions के बारे में। डॉक्टर Cric Point की भैया टॉप 10 प्रेडिक्शंस क्या है, let's start with the number 1। मुझे लगता है ना भैया Mumbai Indians team Quinton de Kock या फिर ईशान किशन में से किसी एक के लिए ऑल आउट जाने वाले हैं। और साथ ही साथ मैं आपको थोड़ी सी यहाँ पर इसके पीछे की लॉजिक एंड कहानी बता देना चाहूंगा। मुझे उसका कारण ये नजर आ रहा है, देखिए समझने वाली बात मोटे तौर पर सिर्फ इतनी है कि ये बात तो आप सभी लोगों को भी पता है कि भैया लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, एमआई टीम के लिए बहुत अच्छा किया है और उनसे अच्छे कोई बेहतरीन विकल्प नहीं है, विकेट कीपर भी है, ये सारी बातें आप लोग समझते हैं। लेकिन यहां पर जो मुद्दे की बात होगी वो ये होगी कि देखिए रोहित शर्मा भी ना लेफ्ट हैंड बैट्समैन को अपने साथ एज अ जोड़ीदार पसंद करते हैं और अटैकिंग बैट्समैन को तो और प्रेफर करते हैं, क्योंकि रोहित शर्मा का जो नेचर है वो थोड़ा सा टाइम लेने वाला है, तो वो चाहते हैं कि कोई अटैकिंग बल्लेबाज उनके साथ हो। And most importantly mega auction की बात हो रही है तो स्ट्रैटेजी की मैं बात करूंगा। स्ट्रैटेजी आप मेरी थोड़ी सी समझने की कोशिश करना और यही सबसे इंपॉर्टेंट है। मुझे लगता है ना कि MI team Quinton de Kock पर ज्यादा वॉर करेंगे in comparison to Ishan Kishan, और शायद ये ज्यादा बेहतरीन स्ट्रैटेजी भी होगी अगर आपको दो में से कोई एक चाहिए। देखिए एक ही मिल सकता है अगर बहुत अच्छी आपकी प्लानिंग हो, नहीं तो कोई नहीं मिलेगा, आप दोनों से हाथ धो बैठोगे। तो एमआई टीम क्या सोच रहे होंगे यहां पर, जो मुझे लगता है वो ये है कि क्विंटन डिकॉक पहले आएंगे, ईशान किशन बाद में आएंगे। तो अगर हमने ये सोच के क्विंटन डिकॉक को छोड़ दिया कि हम बाद में ईशान किशन को टारगेट करेंगे तो क्या पता हम ना कर पाए, कोई और टीम आके हमसे कंपीट कर जाए और फिर तो हमारे पास कोई ऑप्शन भी नहीं बचेगा क्योंकि पर्स हमारी लिमिटेड है। तो इसलिए वो क्विंटन डिकॉक वो क्योंकि पहले आ रहे हैं तो उनके पीछे तो ऑल आउट जाएंगे, और अगर वो उनको मिल जाते हैं तो फिर आप ईशान किशन को नहीं पा सकते क्योंकि आपके पास इतनी पर्स ही नहीं बचेगी। तो ये सारी जो परमुटेशन कॉम्बिनेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन क्विंटन डिकॉक या फिर ईशान किशन में से कोई एक तो यहां पर एमआई टीम को चाहिए ही रहेगा, मतलब वो कोशिश तो पूरी करेंगे, मिले ना मिले एक अलग चीज है। लेकिन भैया जो मोटे तौर पर बात है वो ये है कि क्विंटन डिकॉक या फिर ईशान किशन, इन दो में से किसी एक पर एमआई टीम ऑल आउट जाने वाली है। और उसके बाद भैया जो दूसरी PREDICTION है मेरी, ये मतलब बड़ी इंटरेस्टिंग PREDICTION है। मैं अब बात कर रहा हूं यहां पर आरसीबी टीम की, और मुझे लगता है कि आरसीबी टीम ना स्टिल ऑल आउट जाएंगे श्रेयस अय्यर के लिए एज अ कैप्टन। हालांकि बहुत चर्चाएं हो रही हैं कि शायद ये टीम ना जाए, आप ईशान किशन की तरफ देखो, आप David Warner की भी तरफ देख सकते हो, बहुत चर्चाएं हैं। आ, हो सकता है कि आप किसी की तरफ ना देखो, मैक्सवेल आपके पास है, और चर्चाएं तो हैं कि विराट कोहली से आप फिर से पूछ सकते हो। हालांकि ये टीम फ्रेंचाइज ने अभी पूछा पूछा नहीं है, अगर आपको ये अपडेट्स मिल रही हो कि अभी से बता दिया तो ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन पूछ सकते हैं, ऐसी मतलब चर्चाएं हैं। पर आ, फिर भी मुझे लगता है, और ये मेरी PREDICTION है कि आरसीबी टीम ना श्रेयस अय्यर के पीछे जा रहे हैं भैया। आज आपको श्रेयस अय्यर पर आरसीबी टीम बिडिंग वॉर करती हुई नजर आने वाली है। आ, मिलेंगे नहीं मिलेंगे ये तो भैया mega auction वक्त बदवा हमको पता ही चलेगा, लेकिन ये जाएंगे उनके पीछे। और इसके बाद अब और इंटरेस्टिंग पार्ट्स पर आते हैं भैया। सबसे पहले बात करते हैं तीसरी PREDICTION, most expensive Indian player कौन होगा। देखिए मेरी समझ से ना मुझे लगता है सबसे महंगा भारतीय खिलाड़ी होंगे ईशान किशन या फिर आ, उनके साथ श्रेयस अय्यर, और कोई है नहीं। और ईशान किशन के चांसेस थोड़े से ज्यादा मुझे नजर आ रहे हैं, पर मैं श्रेयस अय्यर को रूल आउट नहीं कर रहा हूं। तो ईशान किशन या फिर श्रेयस अय्यर, इन्हीं में से कोई एक सबसे महंगा इंडियन प्लेयर होगा। बात करें अगर most expensive capped Indian bowler की, यहां पर थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा डिस्टिंक्टिव कर लेते हैं ना गेंदबाजों के बारे में, एक अलग से थोड़ी सी बातचीत हो, तो मुझे लगता है कि सबसे महंगा कैप्ड इंडियन बॉलर दीपक चहर या फिर शार्दुल ठाकुर, इनमें से कोई एक होगा। हर्षल हर्षल या फिर आवेश रेस में तो आ सकते हैं, पर मुझे लगता है ना आ, नहीं, दीपक चहर या फिर शार्दुल, और मैं दीपक की तरफ थोड़ा सा मेरा झुकाव ज्यादा है पर्सनली। इसके बाद अगर आप मुझसे पूछो मोस्ट एक्सपेंसिव अनकैप्ड कौन हो सकता है भारतीयों में, तो मुझे लगता है ना कि सबसे एक्सपेंसिव अनकैप्ड शाहरुख खान होंगे या फिर आवेश खान होंगे, इसके अलावा और कोई नहीं होने वाला। एंड आ, मुझे लगता है शाहरुख खान होंगे। मुझे लगता है सबसे expensive uncapped Indian player Shahrukh Khan होने वाले हैं। That's what I feel. Most expensive overseas player, मुझे लगता है ना सबसे महंगे एक्सपेंसिव प्लेयर, देखिए यहाँ पर शायद मैं आपको सरप्राइज करूं, आप बड़ा नाम एक्सपेक्ट कर रहे हो, पर मैं यहाँ पर जाऊंगा क्विंटन डी कॉक के साथ। मुझे लगता है क्विंटन डी कॉक या फिर Jason holder में से कोई एक सबसे एक्सपेंसिव होगा। मुझे पता है आप यहाँ पर ढूंढ रहे हो David Warner का नाम कि क्या David Warner सबसे सबसे एक्सपेंसिव नहीं हो सकते, क्या उनके पीछे टीमें नहीं जाएंगी? आ, पता नहीं यार, ये it's just my prediction, it's just my gut feel कि मुझे लगता है कि क्विंटन डी कॉक के चांसेस थोड़े से ज़्यादा हैं सबसे एक्सपेंसिव इंडिया सॉरी ओवरसीज यहाँ पर प्लेयर बनने के लिए। And that's just my prediction. Let's see कि भैया mega auction में चीज़ें किस तरीके से रोल आउट करती हैं। एंड उसके बाद इतनी जब बातचीत हो रही है ना प्रेडिक्शंस की, तो अंडर 19 में भी थोड़ा सा बातचीत करते हैं। अंडर 19 का एक खिलाड़ी जो 100% पिक होगा, जो मेरा मानना है। देखिए वैसे मैं आपको क्लियरली बता देना चाहता हूं कि mega auction में आपको बहुत सारे अंडर 19 के प्लेयर पिक होते हुए नजर आएंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन फिर भी अगर कोई एक पिक करना है जिस पर मैं गारंटी शायद ले सकता हूं, तो मुझे लगता है वो मैं विदेशी खिलाड़ी डेवाल्ड ब्रेविस के साथ जाऊंगा, बेबी एबी के साथ, मतलब उनको मुझे लगता है ना वो हंड्रेड परसेंट पिक हो रहे हैं, चाहे जो टीम जाएगी पर डेफिनेटली उनमें दिलचस्पी दिखाने वाले हैं। और इसके बाद भैया थोड़ा सा बिडिंग वॉर में हम फिर से आ जाते हैं। मुझे लगता है ना कि सनराइजर्स हैदराबाद टीम रविचंद्रन अश्विन या फिर चहल में से किसी एक को टारगेट करने वाले हैं यार, किसी और किसी एक पर ना ये आज बिडिंग करेंगे, क्योंकि इनके पास करामाती खान है नहीं एंड इनको चाहिए क्वालिटी स्पिनर। तो युजवेंद्र चहल की भी तरफ की टीम देख सकती है, पर वहां पर सारी इक्वेशन मुश्किल हो जाए और वो थोड़ा सा बाद में भी आएंगे, अश्विन पहले आएंगे, तो हैदराबाद टीम देख सकती है। और मुझे लगता है ना राजस्थान रॉयल्स टीम ये वनिंदु हसरंगा की तरफ जाएंगे एज एन ऑलराउंडर, और साथ ही साथ जो आपके लिए अच्छी लेग स्पिन कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट ये बन जाता है ना कि वनिंदु हसरंगा के साथ केस ये है कि मुझे लगता है राजस्थान का जो सवाई मानसिंह स्टेडियम है, जब ये लोग खेलेंगे वहां पर तो बहुत सूट करेगा वनिंदु हसरंगा को, और वो बल्ले और गेंद के साथ दोनों के साथ अच्छा कर सकते हैं। तो मुझे लगता है ये टीम जाएगी उनके साथ। देन मेरी नौवीं PREDICTION भैया मैं यहाँ पर चलना चाहूंगा पंजाब किंग्स टीम की तरफ। और जैसा मैंने कल बोला था गेंदबाजों वाले हमारे टारगेट लिस्ट में, वही बात मैं PREDICTION के तौर पर रखना चाहूंगा कि भैया Punjab Kings team Kagiso Rabada, Lockie Ferguson, Trent Boult या फिर जॉश हेजलवुड, मतलब ये जो चार नाम मैंने रखे ना, चार चार, ये भी जो चार नाम मैंने रखे, इन चार में से कोई एक मुझे लग रहा है पंजाब किंग्स के लिए आपको खेलते हुए नजर आएंगे। मतलब ये जब mega auction समाप्त होगा ना तो स्क्वाड लिस्ट में आपको आ, किसी एक का नाम तो एटलीस्ट देखने को मिलेगा। पंजाब किंग्स टीम में नहीं देखने को मिला ना तो I will be in shock, मतलब मैं टोटल शॉक में रहूंगा। उसके बाद भैया last but not the least IPL 2022 mega auction के पहले हमारी आखिरी PREDICTION क्या है। देखिए भैया ये है ना बड़ी सरप्राइजिंग PREDICTION है, आपको पूरी तरीके से तहलका मचा कर देगी। मुझे ये लगता है कि David Warner को लेकर जितनी हाइप है शायद उतना प्राइस हमें उन पर देखने को ना मिले। जी हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि David Warner पर ना शायद उतने पैसे खर्च नहीं हो जितनी हम उम्मीद कर रहे हैं। मतलब हम उम्मीद क्या कर रहे हैं, देखिए मैं आपको बता देता हूं, हमारी उम्मीद है कि David Warner यार बहुत एक्साइटिंग नाम है, इतने अच्छे नाम है, बहुत सारी टीमें दिलचस्पी दिखाएंगे, शायद मतलब 10 करोड़ के प्लस तो जाएंगे ही, शायद 12-14 करोड़ जाएं, 15 करोड़ जाएं, पर मुझे नहीं लगता इतना जाने वाले हैं यार। That's what I feel. हो सकता है मैं गलत हूं, बिल्कुल हो सकता है, पर मुझे ऐसा लगता है। और इसके अलावा इसमें जो एक पार्ट मैं जोड़ना चाहता हूं वो ये है कि ओडियन स्मिथ को लेकर, जैसा मैंने पहले भी बोला था, मुझे लगता है ओडियन स्मिथ को ना केकेआर टीम टारगेट करेगी। आंद्रे रसल को बहुत एडमायर करते हैं, अभी कल वेस्ट इंडीज के लिए खेलते हुए उन्होंने भारतीय टीम के मतलब बहुत तुड़ैया की थी, थोड़ा बहुत बल्लेबाजी का प्रदर्शन दिखाया था और आंद्रे रसल को एडमिरेशन और इसके पहले उस टीम का नेट बॉलर के भी तौर पर रह चुके हैं। तो मुझे लगता है कि आर टीम आज आज टारगेट करेंगे, मतलब आज नहीं, आज तो शायद उनकी पारी नहीं आएगी, उनकी पारी कल आएगी ना शायद, तो जब भी आएगी वो टारगेट करेंगे ऐसा मुझे लगता है। मतलब मेरी तरफ से तो जितना हो सकता था मैंने कर दिया, अब आपकी बारी है, it's your prediction time. Comment section में फटाफट से आ जाओ और फटाफट से अपनी प्रेडिक्शंस कर दो, मुझे बता दो कि आपको क्या लग रहा है कि आज IPL 2022 mega auction में हमारे इस मेगा इवेंट में क्या कुछ भैया महाबवाल महा जो है भूचाल आपको देखने को मिलेगा। ये बातें आप मुझसे कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हो। बाकी भैया IPL 2022 mega auction, I am excited, you are excited. और मैं आपको क्लियरली बता दूं कि भैया जो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है and specially on Telegram and Twitter, ये दो ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहां पर हम लगातार लाइव अपडेट्स आप लोगों से mega auction की शेयर करते रहेंगे। कौन कितने में गया, किस टीम में गया, कहां गया, सब कुछ वहां पर आपको मिलता रहेगा, लाइव आपके पास अपडेट्स आएंगी। तो भैया वहां पर जुड़ जाइए, जरूर फॉलो कर लीजिए। बाकी mega auction के लिए हम आप सभी लोग तैयार, let's just go to the mega auctions live actions भैया। लेकिन उसके पहले आप लोग सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल की घंटी फटाफट से दबा के जाइए।